Hello everyone, welcome to my channel. आज हम Navratri के लिए mata Rani की पोशाक बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए इन सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हम लाइनिंग के लिए कपड़ा लेंगे, उसके बाद हम फैब्रिक लेंगे। फैब्रिक के बराबर ही हम लाइनिंग ले लेंगे। इसका कट करेंगे। इसकी लंबाई बारह से चौदह इंच तक रख लें और चौड़ाई छः इंच, छः या साढ़े छः अपनी आवश्यकता के अनुसार आप रख सकते हैं। जितने आपको घेर बनाने हैं उससे आप इसकी लंबाई बढ़ा सकते हैं। इस तरह से हम नीचे की तरफ लेस लगा देंगे और उसके ऊपर हम एक पतली लेस और लगाएंगे। लेस लगाकर तैयार करके हम आपको दिखाते हैं। साथ में ही इसके लाइनिंग को भी जोड़ देंगे। ऊपर हम इस तरह की बारीक लेस लगाएंगे। दोनों लेस को लगाकर हम आपको फिर दिखाते हैं। आप किसी भी तरह की लेस इस पर लगा सकते हैं। मैं कुछ इस तरह से इस पर लेस लगाऊंगी। साइड में भी लेस लगा दें या मोड़ लें, जैसे भी आप करें उस तरह से कर लें। नीचे की तरफ चौड़ी लेस लगा दे, ऊपर उसके बारीक लगा दे। आपके पास जिस तरह की लेस हो तैयार कर लें। हमने इसमें लेस लगा दी है, साइड में भी लेस लगा दी है और प्लेटें डाल ली हैं। प्लेटें किसी भी तरफ से डाल लें, इधर से या उधर से। इस तरह से हमने प्लेटें डालकर इसको तैयार कर लिया है। फिर हम इसका नेफा बनाने के लिए एक कपड़ा लेंगे, उसे हम उल्टा करके इस पर सिलाई कर देंगे, दोनों साइड को मोड़ लेंगे और फिर हम उसको सीधा करके उस पर एक मशीन चलाएंगे। इस तरह से हम उसे तैयार करेंगे। ऊपर से हमने दुपट्टे के लिए कुछ इस तरह से तैयार किया है। इस पर भी हमने लेस लगा ली है। ऊपर की साइड में हमने कुछ प्लेटें डाल दी हैं जो पीछे इसमें हम पिन अप कर देंगे। इस पर एक बारीक सी लेस लगा देंगे इस तरह से और ये भी तैयार हो जाएगा। कुछ अलग तरह से हमने बनाकर तैयार किया है। सबसे पहले हम इस पर नेफा लगाएंगे। इसको हम उल्टा कर लेंगे। उल्टा करके दोनों साइड से फैब्रिक को मोड़ लेंगे। इसकी लंबाई जितनी घेर की लंबाई है उतनी रखें और चौड़ाई एक से डेढ़ इंच रख लें। इस तरह से इसमें डोरी डालेंगे और डोरी इसके अंदर आ जाए। इधर से हम इसको इस तरह से दोनों तरफ से मोड़ कर सील लेंगे। सिलाई करने के बाद हम इसको फिर सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद हम उसे दूसरी तरफ से भी मशीन चला देंगे और उस पर बारीक वाली लेस रखकर उसको भी इस पर टाक देंगे। इस तरह से हम इसको तैयार करेंगे। हमने एक सिंपल सा lehenga बनाकर तैयार किया है जो जल्दी ही बनकर तैयार हो गया है। इस तरह से आप भी बनाकर तैयार करें और mata Rani को पहना दें। धागे का को काट देंगे, एक्स्ट्रा कपड़े को भी हमने काट दिया है। अब हम इसको इस तरफ से ऐसे मोड़ देंगे और यहाँ पर हम इसको बारीक सा मोड़ कर मशीन चला देंगे। इस तरह से ऊपर से एक लेस लगा देंगे। पहले हम इसको सिलाई कर लें। इसमें हम एक डोरी डाल देंगे जो बांधने के काम आएगी। इस तरह से मोड़कर सिलाई करें। सिलाई कंप्लीट होने पर इस पर हम एक बारीक सी लेस लगा देंगे और फिर इसमें डोरी डाल देंगे। डोरी डालकर हम इसको बांधने के लिए तैयार कर लेंगे। इस तरह से lehenga बनकर तैयार हो गया है। धागे को काट दें। एक्स्ट्रा धागे को सबका कटिंग कर दें। सफाई से इस तरह से lehenga बनकर तैयार हो गया है। अब हम ऊपर की साइड में इस पर थोड़ी सी लेस लगा देंगे, जिससे देखने में ये और भी खूबसूरत लगेगा। आप चाहे तो ब्लाउज भी बना सकते हैं। मेरी दुर्गा माता इस तरह है कि ब्लाउज उसको नहीं पहना सकते, lehenga और दुपट्टा ही हम उसको पहना सकते हैं। इस तरह से हम इस पर एक लेस लगा देंगे। इस तरह से लेस को अच्छी तरह से लगा दें। एक मशीन करने से ही ये लगकर तैयार हो जाएगी, क्योंकि बारीक वाली है। ऐसे लगा देंगे हम इस पर। lehenga बनकर तैयार हो गया है।
और ये इसका दुपट्टा या पटका जो भी आप कहें, ये भी तैयार हो गया है। हम चुनरी भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन हम इस तरह से इसको पहनाएंगे कि ये साड़ी भी लगे और lehenga भी। पीछे की तरफ इसको डोरी से बांध दें या फिर इसको टाक दें इस तरह से। lehenga बनकर तैयार हो गया है। हमने दोनों चीज़ दुर्गा माता के लिए बनाकर तैयार की है। आपको भी नवदुर्गा की शुभकामनाएं। lehenga और पटका बनकर तैयार है। अगर आपको मेरा ये lehenga दुर्गा जी का पसंद आए, आप like करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। इस तरह से हम इसमें डोरी डाल देंगे। डोरी डालने से बांधने के काम आ जाएगी। इस तरह से हम इसमें डोरी डाल लेंगे और इस तरह की पत्थर की दुर्गा माता जी है मेरे पास, इसको इस तरह से हम इसको पहना देंगे। lehenga और पटका बनकर तैयार हो गया है। कुछ देखने में इस तरह का लगेगा। आप भी बनाकर अपनी दुर्गा माता को पहनाएं। ये बनकर तैयार हो गया है।